जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का वहीं चीर परिचित अपना दोस्त आज एक और नए टोपिक को ले करके आया हूं दोस्तों आप सब के लिए आप लोग हम यह सा से हमारे वीडियो को देखते आ रहे हैं और लवानमित होते रहे हैं इसके लिए शुक्रिया आए हम आ आचन मरदाना कमजोरी प्रजनन चमता सहित अनिक रोगों में चमतकारिक फायदे होते हैं दोस्तों मखाने का इस्तेमाल नमकीन मिठाई से लेकर खीर बनाने के लिए होता है मखाने से खीर वो मिठाई का स्वाद बढ़ जाता है लेकिन आप में से बहुत कम लोग यह जान हैं दोस्तों कि मखाना पोशक तत्तों की भरपूर मात्रा यानि की खान होता है जो आपके कई रोगों को भी ठीक करता है शरीर को सिहतमन और ताकत्वर बनाता है इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फायदे हैं हम आज आपको मखाने के फायदे बताने जा रहे हैं उसके गुन बताने जा रहे हैं आपको दोस्तों मखाने में पॉस्टिक तत्वों की भरमार होती है मखाने में कैल्शियम विटामीन बी और आइरन होता है डाइबिटीज में इलाफ दायक होता है दोस्तों जिन लोगों को मधुमेह की समस्या है उनके लिए मखाना किसी दवा से कम मखाना खाने से इंसुलीन का बहाव शरीर में कम हो जाता है मखाना खटा और मीठा होता है जिसे खाने से डाइबिटीज की रोक थाम होती है किड्नी के लिए लाफ दायक जिहां मखाना खाने से किड्नी स्वस्त रहती है क्योंकि इसमें स्वपलीन को डिटॉक्सिफाइड करने की शमता होती है और इस वज़े से किड्नी को पोशक तत्व की मात्रा ठीक से मिलने लगती है दोस्तों जिससे की किड्नी में जमी गंदगी से लेकर बिमारी तक दूर हो जाती है दर्द में दवा का काम करता है यह मखाना हड्यों का दर्द कमर दर्द जोडों का दर्द या घुटने का दर्द मखाना खाने से यह धर्द इठीक होने लगते हैं मखाने में केल्सियम की मात्रा अधिक होती है यह शरीर में केल्सियम की कमी को भी पुरा करता है बढ़ती उम्र को रोकता है anti-aging गुन होते हैं मखाने में मखाने में बढ़ती उम्र को रोकने की शमता होती है दोस्तों मखाना anti-aging के साथ anti-oxidant से भी भर पूर होता है जो उम्र को रोकने में सहायता करता जिसकी वजह से आप लंबे समय तक जवान बने रह सकते हैं जुर्यां और बालों का सफेद होना भी मखाने से कम हो जाता है दोस्तों पाचन और पीट संबंधी परिशानी मखाना खाने से पेट और पाचन तंत्र दोनों ठीक रहता है हर उम्र के लोगों को यह आसानी से पच बूत होता है दस्त या पेचिश में मखाने को देशी घी के साथ भूंकर खाने से रहत मिलती है दोस्तों अच्छी निंद और तनाव में मखाना खाने से बहुत लाव होता है दोस्तों रात को दूद में मखाने डालकर खाने से आपको अच्छी निंद आती है यह शरीर की क होते हैं जो आपको दिल के रोगों से बचाता है मखाना दिल की सेहत के लिए किसी औषदधी से कम नहीं है कमजोरी दूर Карना मखानों का नियम मित सेवन करने से सरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर सिहत funding रहता है मखाने में मौझूद प्रोटीन के कारण यह मसल्स बनाने और फीट रखने में मदद करता है मखाना शरीर के अंग सुन होने से बचाता है तथा घुटनों और कमर दर्द पैदा होने से रोकता है यानि कि आपको कमर दर्द ने भी यह लाव दायक होता है प्रेगनेंट महिलाओं और प् इसी भी अंग में हो रहा दर्द खुद खुद ठीक होने लगता है मखाना का सेवन करने से शरीर में हो रही जलन से भी रहत मिलती है मखाना को दूद में मिला कर खाने से जलन में आराम मिलती है मखाने के से दुरबलता मिठती है तथा शरीर पुष्ट होता है नपुन सकता वैवाहिक जिवन और पती पतनी के रिष्टे को दाव पर लगा देता है ये नपुन सकता लेकिन इस बात के लिए निराश होने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों आप घर पर ही असानी से आयूर्वेदिक जड़ी बूटियों का सेवन करके नपुन सकता से मुक्ति पा सकते हैं मखाना एक ऐसा आयूर्वेदिक हर्व है जो बड़े हिस्वादिश्ट तरीके से आपके दामपत्ते जिवन में मधहूरता खोलता है मखाने में जो प्रोटीन का इब्रो कार्बो हाइट्रेट्स, फैट, मिनरल और फासफोरस आदिपोश्टिक तत्व होते हैं वो कामोतेजक होते हैं दोस्तों जो आपकी कामोतेजना को बढ़ा देते हैं अब साथ हैं शुक्राणों के क्वालिटी को बहतर बढने के साथ-स उनकी संख्या को भी बढ़ाने में सहायता करते हैं जिससे कि आपका सेक्स लाएं बहुतीं सुद्ट्रीड में पुष्ट हो जाता है भर्पूर हो जाता है दोस्तों जीहां है दोस्तों मखाने के और भी बहुत सारे गुन है आपके लिए शारीरिक पुष्टिकता यानि कि पुष्टता शारीरिक पुष्टता से बड़ी और चीज़ क्या हो सकते है दोस्तों अगर हमारा शरीर शक्तिशाली है इस से अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता इस प्रकार से आज आपने जाना कि मखाने से क् क्या लाव हो सकता है धन्यवाद